नमस्कार दोस्तों हमारी यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्तपुन टोपी के लेकर आया हूँ आपको स्वस्त बनाने के विशे में आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विशे में अपने टूटे हुए बालों को मत पैगे क्योंकि इसके फाइदे जान दंग रह जाएंगे आप अभी तक नहीं जानते होंगे कि ये कितने अधिक उपी होगी है दोस्तों वैसे तो टूटे हुए बालों को सब फैक देते हैं लेकिन इन बालों में पाइज आने वाले क्रेटिन प्रोटीन के फाइदों के बारे में बहुत कम लोग ही जानते होंगे इसी प्रोटीन के कांँ बाल से कुछ उपाए भी किये जा सकते हैं बाल से तात पर ये लोगों के सिर के बाल से लगाना चाहिए कहीं पर भी यदि बाल सब्द का जिकर होता है वहाँ पर उसका अर्थ है मनुस्य के ही बाल से लगाना चाहिए बाल काले, भुरे, सफेद वे लाल रंके होते ही ध्यान रहे कि बाल को भूले से भी खाने से उर्टी होने का डर रहता है इसलिए इनको खाना नहीं चाहिए तदह यह सरीर के अंदर के सभी आंगों को हानी पहुँचाता है अगर हमारे सरीर के अंदर चले जाते ही तो आज ये दोस्तों जानते हैं तूटे हुए बालों के कुछ चमतकारिक प्रियोर बाल तोड कंगी करते समय तूटे बालों को इकठा करके एक कटोड़ी में रख लें उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल दें फिर इस तेल को गुनुना करके बाल तोड पर लगाकर पट्टी बान दें इससे बाल तोड ठीक हो जाएगा नाक से खून बैना उंट के बालों को जलाकर राक बनाकर सूँने से नकसीराना बंध हो जाता है जले हुए घाओ आग से जले हुए घाओ पर बान लगाने से घाओ जलती ही ठीक हो जाता है फोड़े फुंसिया बालों को पीस कर सिर्का में मिलाकर फोड़े फुंसियों पर लगाने से बहुत जल्दी आराम मिलता है काँच निकलना इसकी बारीक पिसी हुई चुटकी बच्चों के काँच निकलने के रोग में बहुत अधिक लाग कर रही है सिर्क तूटने पर यदि किसी काणवन्स गाएं भैस और बकली आदी के सिर्क तूट जाएं तो मीठे तेल में सिंदूर मिलाकर तूटे हुए बालों के साथ सिर्क पर लपेट देने से जल्द ही गाओ भर जाता है और नए सिर्क निकलाते हैं तो देखा दोस्तो कैसे हम बालों से बहुत सारे प्रियोग कर सकते हैं तो दोस्तो आप भी इन प्रियोगों को अपना कर अपने लिए अच्छा कर सकते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्द हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक वजियर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जवर्दस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखने बना सकते हैं और सुखमे जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोस्तों